नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है पितृपक्ष में किस दिन हमें जो है श्राद्ध करना चाहिए। सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या पर तो आप सभी का श्राद्ध कर सकते हैं, परंतु क्या आप जानते हैं कि जीवन में किस व्यक्ति की मृत्यु किस हिसाब से हुई है, उसके लिए भी अलग-अलग दिन को निर्धारित किया गया है। सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर आप श्राद्ध करना भूल जाते हैं तब आप किस दिन श्राद्ध करें, अगर आपको तिथि मालूम नहीं है तो आप किस दिन का चयन करें, या मृत्यु किस प्रकार से हुई है उस पर भी हमारे शास्त्रों में जो है पूरी ज्ञान की बातें दी गई हैं कि हम किस दिन जो है अपने पितरों का श्राद्ध कर सकते हैं। अभी श्राद्ध पक्ष चल रहा है यानी पितृपक्ष चल रहा है। इन दिनों में मृत लोगों की तिथि के अनुसार श्राद्ध का कर्म किया जाता है जो कि उन्हें मोक्ष की प्राप्ति दिलवाता है। हर साल अश्विन मास से लेकर कृष्ण पक्ष में जो है पितृ पक्ष आता है। इस साल जो है तेरह तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख तक का पितृ पक्ष रहेगा। इस समय पर हम अपने जो मृत परिजन हैं या हमारे जो रिश्तेदार हैं उनके तिथि के अनुसार जो है उनका श्राद्ध कर सकते हैं। अगर हमें तिथि नहीं मालूम है तब कैसे हम करेंगे? अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु अविवाहित स्थिति में हो गई है, यानी कि उसका विवाह नहीं हुआ है, उसके जो कर्म है किसी दूसरे व्यक्ति के साथ नहीं जुड़े हैं, तो श्राद्ध पक्ष की पंचमी तिथि पर जो है उनका श्राद्ध करना चाहिए, जो कि 19 सितंबर की रहेगी कृष्ण पंचमी। इसके अलावा अगर कोई महिला जो होती हैं जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो ख़ास तौर पर महिलाओं के लिए जो है कृष्ण नवमी जो कि तेईस सितंबर का दिन है, और जिस महिला की मृत्यु उसके पति से पहले हो जाती है, यानी कि उनके जो पति देव हैं वो जीवित हैं अभी इस समय पर और वो सुहागन ही जो है स्वर्ग लोक को सिधार गई हैं, तब इस समय पर हमें उन्हें उनका जो श्राद्ध है वो किस समय पर करना चाहिए? तो कृष्ण नवमी जो कि तेईस सितंबर का दिन है, इस तिथि पर उनका श्राद्ध हमें करना चाहिए। इस तिथि पर परिवार के सभी मृत महिलाओं के लिए भी श्राद्ध किया जाना चाहिए। विशेष तौर पर जो कृष्ण नवमी होती है महिलाओं को समर्पित होती है। इस दिन सभी जो आपकी कुटुंब की महिलाएं हैं, आपकी दादी जी हैं या आपकी कोई मौसी हैं, चाची हैं या कोई आपके कुटुंब में महिला हैं, उनके लिए जो भी श्राद्ध है इस तिथि पर करना चाहिए। इसके अलावा आप अश जो एकादशी होती है कृष्ण एकादशी जो कि 24 सितंबर के दिन है, उस समय पर हमें जो व्यक्ति सन्यासी हो जाते हैं, आध्यात्म में बढ़ जाते हैं, ब्रह्मचार्य का पालन करते हैं, जिनके जीवन में केवल जो है भगवान ही एक रास्ता होते हैं, उनके जीवन का एक लक्ष्य होते हैं। एक प्रकार से आप ये मान लीजिए कि जो भी व्यक्ति आपके कुटुंब में, आपके परिवार में संन्यासी हो जाते हैं और ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, उनके लिए कृष्ण एकादशी जो कि 24 सितंबर है, उस समय पर उनका श्राद्ध या पितृपक्ष पर जो आप भी मोक्ष के लिए जो उनका दान कर्म करना चाहते हैं, वो समय बहुत ही ज़्यादा उत्तम और श्रेष्ठ माना जाता है। अब हम बात करेंगे हमारे कुटुंब में, हमारे परिवार में जब किसी नन्हे बालक की, कन्या की या मृत जो छोटे बच्चे होते हैं वो स्वर्ग को सिधार जाते हैं, तब किस समय पर जो है उनका श्राद्ध करना चाहिए या पितृपक्ष में किस तिथि का जो है चयन करना चाहिए जिससे कि उनके जीवन में उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो। जो टीनेजर बच्चे होते हैं वो भी इसी श्रेणी में आएंगे, जैसे 16, 17, 18 साल के जो बच्चे होते हैं या छोटे जन्म से लेकर 16, 17 साल तक के जो बच्चे होंगे, उन सभी का जो श्राद्ध है इस समय पर करना बहुत उत्तम माना जाता है, जो कि आती है अश्विन कृष्ण त्रयोदशी, यानी कि ये आएगी 26 सितंबर का दिन ये पड़ रहा है और ये बहुत ही अच्छा दिन माना जाता है नन्हे बच्चों के श्राद्ध को करने के लिए। उनके नाम का जो धर्म कर्म होता है या पूजा पाठ होती है, ब्राह्मणों को भोजन कराना, ताकि उन्हें जो है मोक्ष की प्राप्ति होकर वो जल्दी से जो है दूसरे मनुष्य का जीवन जो है अपना सकें या जन्म ले सकें। इसके अलावा अब हम बात करेंगे कृष्ण चतुर्दशी, यानी कि ये जो दिन होता है ये 27 दिसंबर को इस साल पड़ रहा है। इस तिथि पे उन लोगों के लिए श्राद्ध किया जाता है जिनकी मृत्यु जो है किसी शस्त्र के द्वारा हो जाती है, यानी उन्हें चाकू लग जाता है या तलवार लग जाती है या कोई शस्त्र, कोई भी शस्त्र हो, जैसे आ, किसी बंदूक से उनकी मृत्यु हो जाती है, कई बार एक्सीडेंटली हो जाती है कि गन चल जाती है या कुछ भी हो जाता है। तो यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी है आपको, मृत्यु जब किसी शस्त्र के द्वारा होती है तब जो है कृष्ण चतुर्दशी यानी 27 सितंबर का ही दिन है और इसी दिन उन लोगों के लिए आत्मा की शांति के लिए भी धर्म कर्म किया जाता है जिन जो कि अपने जीवन में आत्महत्या कर लेते हैं और जिनकी मृत्यु किसी जहर के कारण या कुछ नशीले पदार्थ खाने के कारण हो जाती है या दुर्घटना हो जाती है किसी गाड़ी के द्वारा। एक तरीके से आप आपको सिर्फ इतना समझना है कि उनकी मृत्यु जब उनकी मृत्यु प्राकृतिक रूप से ना होकर किसी चीज़ के द्वारा, जैसे शस्त्र के द्वारा हो गई या जहर के द्वारा हो गई या आत्महत्या कर ली है, दुर्घटना हो गई है, जो व्यक्ति अकाल मृत्यु प्राप्त करते हैं उन सभी के लिए 27 सितंबर 2019 का जो समय है, इसी समय पर जो है आपको श्राद्ध करना है। उनके लिए जो भी आप उनकी मनो उनकी मनोकामना को पूरा करना चाहते हैं, उनके उनके लिए जो दान, धर्म, कर्म करना चाहते हैं, पूजा पाठ करना चाहते हैं, पंडित को जो है आप भोजन कराना चाहते हैं, तो ये दिन सर्वश्रेष्ठ होगा। उनकी आत्मा को जो है ईश्वर बहुत जल्दी शांति देकर मोक्ष की प्राप्ति करवाएंगे। इसके अलावा 28 सितंबर का जो दिन है वो सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या का दिन माना गया है। ये जो पितृ पक्ष की अंतिम तिथि भी होती है। इस दिन हमारे कुटुंब के जितने भी पितृ होते हैं, व्यक्ति होते हैं, उन सभी के लिए श्राद्ध किया जाता है। अगर हम किसी भी दिन श्राद्ध करना भूल जाते हैं या हमें जो है मालूम नहीं है किस तिथि पर उनकी मृत्यु हुई है या मृत्यु कैसे हुई है, या कई बार ऐसा होता है कि किन्हीं वजहों से हम जो है पूरी श्राद्ध में जो है किसी भी प्रकार का धर्म कर्म नहीं कर पाते हैं, तो सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या का 28 सितंबर का जो समय है सभी पितरों को याद करने का दिन है। आप जो है इस समय पर अपने पितरों के निमित्त जो है कार्य ज़रूर करें, दान ज़रूर करें, भोजन ज़रूर कराएं। आप जो ब्राह्मणों को करा सकते हैं, या जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था कि आप अगर कोई भी प्रकार का पूजा पाठ नहीं कर पाते हैं तो काले तिल जो है या फिर आप जो है एक दीपक जलाकर किस प्रकार से उन्हें जो है शांति प्रदान कर सकते हैं। पितृपक्ष जो है बहुत अच्छा दिन माना जाता है अपने पितरों को याद करने के लिए, उनकी कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए। किसी भी प्रकार का अगर पितृदोष लगता है जीवन में या आपको लगता है कि कोई भूल चूक हमारे जीवन में हमसे हो गई है हमारे पितरों के निमित्त या हमारे बड़े बुजुर्गों के निमित्त, तो ये जो 16 दिन है ये धरती पर वो आकर जो है एक प्रकार से आप सभी को आशीर्वाद देने के लिए उतरते हैं। तो इस समय का पूरा पूरा जो है आपको लाभ लेना चाहिए, अपने पितरों को याद करना चाहिए, उनके निमित्त जो है दीपक लगाना चाहिए और जो भी आप पूजा आराधना करना चाहते हैं या उनसे किसी भी प्रकार का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो ये जो समय है बहुत ही उत्तम समय है। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी।